नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tech Amplify में। दोस्तों फिर से एक और इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए ले आया हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Oppo Reno 5 Pro 5G versus Vivo X60 5G। दोनों स्मार्टफोन सेम प्राइस पॉइंट के अंदर आते हैं, यानी कि पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये में दोनों स्मार्टफोन आ जाते हैं, एक से दो हज़ार रुपये का अंतर है। लेकिन कैमरा को लेकर और फीचर्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं। अब ओप्पो का फ़ोन लेना चाहिए, Vivo X60 वाला लेना चाहिए, क्योंकि मैं आपको बता दूं पहले ओप्पो का फ़ोन लॉन्च हुआ था, सभी ने ये हाइप क्रिएट की थी कि ओप्पो का बेस्ट स्मार्टफोन आ गया है 5G, Oppo Reno 5 Pro 5G जो है सबसे अच्छे कैमरे के साथ आया है। लेकिन जैसे ही वीवो का X60 launch हुआ जिसमें जायस का कैमरा दिया हुआ है, जिसकी वजह से क्या हुआ ओप्पो थोड़ा डाउन हो गया। तो लेकिन अभी एक कंफ्यूजन हो रहा है कि अब वास्तव में ही ओप्पो का लेना चाहिए, वीवो का लेना चाहिए। सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। मैं एक बार जाके शॉप पे ट्राई करके भी आ चुका हूँ कि कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट है, लुकिंग वगैरह सारी चीज़ें मैं देखकर आ चुका हूँ। दोनों स्मार्टफोन की डिस्काउंट वगैरह भी मुझे उसमें मिल रहा था। और ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों इस कंपैरिजन को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, क्योंकि मेन चीज आती है स्मार्टफोन में कितने भी अच्छे फीचर्स हो, लेकिन यदि इसकी बॉडी कमजोर है, गिरने से टूट जाए कर जाए तो उसका बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, वो बेकार बात है। तो इसमें सबसे पहले बात करते हैं बिल्ड क्वालिटी की। तो Oppo Reno 5 Pro 5G में आपको बैक एंड फ्रंट दोनों साइड में ग्लास देखने को मिलता है, एंड जो साइड का जो फ्रेम है उसमें आपको एल्यूमिनियम देखने को मिलता है। लेकिन वीवो का जो स्मार्टफोन है उसमें भी सेम चीज़ आपको देखने को मिल रही है, यानी कि बैक एंड फ्रंट में ग्लास देखने को मिल रहा है और साइड में इसके भी आपको जो है एल्यूमिनियम देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों बात करें कि थिकनेस में और लुकिंग में कौन सा स्मार्टफोन ज़्यादा अच्छा लगता है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं Oppo Reno 5 Pro 5G का ये वाला जो मॉडल है जो आप साइड में देख पा रहे हैं ब्लू कलर में, ये थोड़ा मुझे ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि इसमें आपको डायमंड टेक्सचर देखने को मिलता है। डायमंड टेक्सचर का मतलब क्या, ब्लू कलर तो है ही, लेकिन उसमें छोटे छोटे डॉट डॉट से बने हुए, मैंने हाथ में पकड़ के देखा था जब स्मार्टफोन, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। अब बात करते हैं लुकिंग के मामले में वीवो की, तो वीवो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, प्रीमियम लुक देता है, सारी चीज़ें हैं। लेकिन थिकनेस के मामले में बात करें तो मुझे पर्सनली मैं यदि बताऊं तो मुझे वीवो का फ़ोन ज़्यादा थोड़ा सा पतला लगा, और उसमें क्या है कि जो स्क्रीन है वो रोटेट भी नहीं है, यानी कि कर्व नहीं है, तो उसकी वजह से भी थोड़ा पतलानेस और ज़्यादा आता है। लेकिन जो वो है ओप्पो वाला जो स्मार्टफोन है उसमें थोड़ा सा स्क्रीन कर्व है, जिसकी वजह से मुझे वो कर्व स्क्रीन अब मुझे पसंद नहीं आती है। आपको पसंद आती है तो वो आपका ओपिनियन है, लेकिन मुझे पर्सनल मुझे वो कर्व स्क्रीन अच्छी नहीं लगती है, तो इसकी वजह से मुझे लुकिंग के मामले में वीवो का स्मार्टफोन ज़्यादा अच्छा लगा। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन में डिस्प्ले की। तो दोस्तों डिस्प्ले के मामले में Oppo Reno 5 Pro 5G थोड़ा पीछे रह जाता है। अब वो क्यों रहता है वो मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ कि ओप्पो वाले स्मार्टफोन में आपको 6.55 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है।
और वीवो वाले स्मार्टफोन की बात करें तो आपको इसमें 6.56 इंच की एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। लेकिन दोस्तों दोनों स्मार्टफोन आपको एमोलेड में देखने को मिल रहा है। ओप्पो सुपर एमोलेड है, वो एमोलेड है। लेकिन यदि हम रिफ्रेश रेट की बात करें तो आपको वीवो में 120 हर्ट्ज का पैनल देखने को मिलता है, जबकि ओप्पो वाले में 90 हर्ट्ज का पैनल देखने को मिलता है। तो इसकी वजह से वीवो को ये एडवांटेज मिल जाता है डिस्प्ले रिफ्रेश रेट वाला, जिसकी वजह से डिस्प्ले के मामले में ओप्पो थोड़ा सा पीछे रह जाता है वीवो से। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन में प्रोसेसर की, यानी कि प्रोसेसर दोनों ही 5G है वो तो पता ही है, लेकिन प्रोसेसर की भी बात करें Oppo Reno 5 Pro 5G में आपको MediaTek Dimensity 1000 plus processor देखने को मिलता है। ये एक 5G chipset है और ये आपको 7 नैनोमीटर के अंदर देखने को मिलता है। अब बात करें Vivo X60 में, तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 870 5G chipset देखने को मिलता है, जो ये भी एक 5G chipset है जो आपको 7 नैनोमीटर का देखने को मिलता है। दोस्तों प्रोसेसर की बात यहीं खत्म आती है। अब आती है मेन बात जो कि है कैमरा। कैमरा ही काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है, क्योंकि कैमरे मेगापिक्सल में भी काफ़ी ज़्यादा अंतर है, तो कैमरा काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। लेकिन मैं अपनी आंखों से देख कर आया हूँ तो उसकी वजह से मैं आपको बता सकता हूँ कि कौन सा कैमरा मुझे पर्सनली ज़्यादा अच्छा लगा। तो मैं आपको बता दूँ कि ओप्पो वाले स्मार्टफोन में आपको बैक में चार कैमरे देखने को मिलते हैं, जिसमें पहला कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का, तीसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का और चौथा कैमरा 2 मेगापिक्सल का है। और यदि इससे हम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो आप इससे 4K 30 FPS तक रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और यदि बात करें Vivo X60 5G में, तो ये भी एक तरीके से देखा जाता है, इसमें भी ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसमें पहला कैमरा आपको 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है, दूसरा कैमरा आपको 13 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है और तीसरा कैमरा आपको 13 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। लेकिन यदि इससे हम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो आप इससे 4K 30 60 FPS तक कर सकते हो, यानी कि ओप्पो वाले से 30 FPS तक कर सकते हैं, इससे आप 60 FPS तक भी कर सकते हो। तो कैमरे के मामले में बैक कैमरे में मुझे पर्सनली ओप्पो को छोड़कर वीवो ज़्यादा अच्छा लगा। लेकिन मैं आपको बता दूं जूमिंग के मामले में भी वीवो ही अच्छा रहता है। मैं खुद मैंने कैमरे को जूम करके देखा था, 20x zoom दिया जाता है, तो जिसमें मुझे वीवो ज़्यादा पसंद आया। अब बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, तो फ्रंट में दोनों स्मार्टफोन के कैमरे सेम है, यानी कि 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा दोनों स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलता है। लेकिन पर्सनली मैं बताऊं तो फ्रंट कैमरा मुझे ओप्पो का थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा वीवो से। वैसे तो दोनों स्मार्टफोन के कैमरे काफ़ी ज़्यादा लाजवाब हैं, लेकिन बात की जाए थोड़ा बहुत अंतर की तो मुझे थोड़ा सा ओप्पो का थोड़ा सा अच्छा लगा, जिसमें साउंड क्वालिटी यानी कि अपन कोई बोलता है तो उसकी भी साउंड क्वालिटी मुझे ओप्पो में थोड़ी सी अच्छी लगी। वैसे दोनों स्मार्टफोन के कैमरे फ्रंट में काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, 1080p तक रिकॉर्डिंग कर सकते हो 30 FPS में दोनों स्मार्टफोन से, 4K कोई भी सपोर्ट नहीं करता है। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन में बैटरी एंड चार्जर्स की। तो सबसे पहले बात करते हैं Oppo Reno 5 Pro 5G में तो आपको इसमें तैंतालीस सौ पचास एम एच की बैटरी के साथ 65 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है, जो कि कॉम्बिनेशन के मामले में काफ़ी ज़्यादा मुझे अच्छा लगा। और बात करें Vivo X60 की, तो आपको इसमें तैंतालीस सौ एम एच की बैटरी के साथ 33 वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। तो बैटरी के मामले में तो दोनों स्मार्टफोन बराबर है, लेकिन चार्जर के मामले में ओप्पो थोड़ा सा आगे निकल जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के मामले में, तो Oppo Reno 5 Pro 5G आपको 35 से छत्तीस हज़ार रुपये में इजीली देखने को मिल जाता है, जबकि Vivo X60 आपको सैंतीस से अड़तीस हज़ार रुपये में देखने को मिलता है। मुझे एक ही कमी दोनों स्मार्टफोन में महसूस हुई, वो है 3.5 एम एम का जैक। दोनों स्मार्टफोन में आपको 3.5 एम एम का जैक नहीं देखने को मिलता है, इसमें आपको टाइप सी पोर्ट देखने को मिलता है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। कंक्लूजन में आपको बता दिया है कि यदि आप दोनों स्मार्टफोन में कंफ्यूज हो रहे हो तो आप वीवो की तरफ जा सकते हो। वीवो काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्मार्टफोन मुझे लगा। तो अब बात करते हैं दोस्तों वीडियो के एंडिंग की। तो वीडियो के एंडिंग में मैं आपको बता दूं दोनों स्मार्टफोन मैं हाथ से देख चुका हूं, तो मुझे पर्सनली वीवो का ही फ़ोन अच्छा लगा। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। मिलते दोस्तों आपसे अगली ऐसी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगी वीडियो को एक लाइक जरूर दे देना, चैनल पर नए हो तो चैनल SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर देना। और दोस्तों आपको पर्सनली दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन बेटर लगा वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, या फिर दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन यदि आप ले चुके हो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, या फिर दोस्तों आप पर्सनली कौन सा स्मार्टफोन यूज़ करते हो वो भी कमेंट करके बता सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।